नमस्कार दोस्तों, GKArjunsir YouTube चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन TGT परीक्षा 2021 इतिहास भाग 44 में, और चैप्टर का नाम है मौर्योत्तर काल फर्स्ट। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। और इससे पिछले भाग जो भाग तिरालीस तक वीडियो बना है उसका प्लेलिस्ट का भी लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर प्लेलिस्ट में इससे पिछले जितने भी तिरालीस वीडियो उसको भी आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, प्राचीन काल में आंध्र प्रदेश के करीमनगर तथा नालगोंडा जिले किस खनिज के उत्पादन के लिए विख्यात थे? तो प्राचीन काल में जो आंध्र प्रदेश पड़ता है उसमें करीमनगर है और नालगोंडा, वहाँ पर किस खनिज उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था ये? तो यहाँ पर मिलता था लोहा और इस्पात। आंसर हो जाएगा ए, लोहा और इस्पात। क्वेश्चन नंबर दो है, Periplus of the Erythraean Sea का लेखक होने का श्रेय दिया जाता है। तो Periplus of the Erythraean Sea का लेखक होने का श्रेय दिया जाता है, तो यह श्रेय दिया जाता है एक अज्ञात यूनानी नाविक को। आंसर होगा बी, एक अज्ञात यूनानी नाविक को। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह पोडिके नाम से the Periplus of the Erythraean Sea लेखक को ज्ञात था? तो उस बंदरगाह का नाम बताना है जो पोडके नाम से था, तो वो बंदरगाह का नाम है अरिकामेडु। आंसर हो जाएगा ए, अरिकामेडु। क्वेश्चन नंबर चार है, कुषाण काल में मथुरा मूर्ति कला का एक प्रमुख केंद्र था, यहाँ मूर्तियां किस पत्थर से बनाई जाती थी? तो पत्थर का नाम पूछ रहा है कि कुषाण काल में मथुरा जो है सबसे ज़्यादा मूर्ति कला के लिए प्रसिद्ध था, तो यहाँ के जो है किस प्रकार के पत्थर से ये मूर्तियाँ बनाई जाती थी, वो पत्थर का नाम बताना है, तो उसका नाम था लाल बलुआ पत्थर। आंसर होगा डी, लाल बलुआ पत्थर।
क्वेश्चन नंबर पाँच है, पेरिप्लस में उल्लेखित कौन सा बंदरगाह अपने मोती उत्पादन के लिए विख्यात था? तो यहाँ पर मोती उत्पादन के लिए पूछ रहा है, तो पेरिप्लस में कौन सा बंदरगाह था जहाँ पर जो है मोती के लिए प्रसिद्ध था? तो ये था कोरकई। आंसर हो जाएगा बी, कोरकई। तो कोरकई जो है इसका नाम वर्तमान में देखा जाए तो कालची के नाम से मिलता है। कोरकई को कालची नाम भी जाना जाता है, वर्तमान में कालची के नाम से ही जाना जाता है कोरकई, जो पांड्यों की बंदरगाह की राजधानी थी और यहाँ सबसे ज़्यादा मोती का उत्पादन होता था। क्वेश्चन नंबर छः है, मथुरा शैली में मुख्यतः किस प्रकार के पत्थर का प्रयोग होता है? तो मथुरा शैली में मुख्यतः किस प्रकार के पत्थर का प्रयोग होता है? तो वह है लाल बलुआ पत्थर का। क्वेश्चन नंबर सात है, गंधार कला पर विशेष प्रभाव था। तो गंधार कला पर विशेष प्रभाव था, तो इसका विशेष प्रभाव था किस पर? तो ये था ग्रीक कला का और रोमन कला का। इसमें आंसर हो जाएगा डी, ए और बी दोनों का। यानी गंधार कला पर जो प्रभाव था किसका था? ग्रीक कला का और रोमन का, यानी दोनों का प्रभाव था इस पर, ग्रीक और रोमन का। क्वेश्चन नंबर आठ है, प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान अश्वघोष किसके समकालीन थे? तो प्रसिद्ध जो विद्वान थे अश्वघोष, ये किसके समकालीन थे? तो इसमें आंसर होगा सी, कनिष्क के समकालीन। क्वेश्चन नंबर नौ है, बुद्ध चरित्र का लेखक कौन था? तो बुद्ध चरित्र का लेखक कौन था? तो इसके लेखक थे अश्वघोष। आंसर हो जाएगा बी, अश्वघोष। देखिए देखा जाए तो अश्वघोष की जो है तीन प्रमुख रचनाएं थी, जिसमें बुद्ध चरित्र जो है सबसे हाईलाइट थी, इसके बाद सौदरानंद था और सारिपुत्र प्रकरण, ये तीन रचना किए थे जो अश्वघोष की थी। क्वेश्चन नंबर दस है, चरक किस शासक के दरबार में रहते थे? तो चरक जो है किस शासक के दरबार में रहते थे? तो चरक रहते थे ये कनिष्क के दरबार में। आंसर हो जाएगा ए, कनिष्क के दरबार में। यानी ये चरक जो है आयुर्वेद के जो है प्रसिद्ध विद्वान थे और कनिष्क के दरबार में रहते थे और इन्होंने जो है एक चरक संहिता ग्रंथ का लिखा है, चरक संहिता, जो औषधि शास्त्र से संबंधित है।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, किस शासक ने गंधार कला शैली को संरक्षण दिया? तो गंधार कला शैली को किस शासक ने संरक्षण दिया था? तो वो दिया था कनिष्क ने। आंसर हो जाएगा बी, कनिष्क ने। क्वेश्चन नंबर बारह है, कनिष्क ने अठहत्तर ईस्वी में जिस संवत की स्थापना की उसे कहते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है शक संवत। आंसर हो जाएगा बी, शक संवत। यानी शक संवत का प्रारंभ जो है अठहत्तर ईस्वी से माना जाता है और यह जो है भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर जो आता है, राष्ट्रीय कैलेंडर, वो जो है शक संगत पर ही आधारित है। और इसके साथ ही ग्रेगोरियन कैलेंडर भी साथ साथ में 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन से अपनाया गया था, लेकिन जो भारतीय कैलेंडर है, राष्ट्रीय कैलेंडर, वो शक संवत पर भी आधारित है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, किस कला का गंधार कला पर अत्यधिक प्रभाव पड़ा? तो किस कला का जो है गंधार कला पर अत्यधिक प्रभाव पड़ा? तो वो कला था जिसका नाम था यूनानी कला। आंसर हो जाएगा सी, यूनानी कला। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से असत्य कथन का चयन कीजिए। तो कौन सा कथन इसमें असत्य है? तो इसमें कथन असत्य है, आंसर होगा इसमें डी, भारतवर्ष में स्वर्ण सिक्कों का चलन हर्षवर्धन द्वारा आरंभ किया गया, ये कथन इसमें असत्य है। तो इसमें जो है हर्षवर्धन द्वारा नहीं किया गया था स्वर्ण सिक्कों का। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख में सिंचाई विषयक कार्यों का उल्लेख मिलता है। तो खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख में सिंचाई विषयक कार्यों का उल्लेख मिलता है। तो ये उल्लेख मिलता है किस वंश के शासकों में? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, नंदों के वंश में। नंद वंश के राजा थे महापद्म नंद। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से उत्तरी भारत में कौन अंतिम ग्रीक शासक था? तो उत्तरी भारत में कौन अंतिम ग्रीक शासक था? तो उसका नाम था उत्तरी भारत में हिप्पोट्रेटस। आंसर हो जाएगा सी, हिप्पोट्रेटस। ये उत्तर भारत में अंतिम ग्रीक शासक था और ये भारत में जो है यूथिडेमस वंश का अंतिम शासक था। वंश पूछता है तो यूथिडेमिस वंश क्या था ये, और इसका राज्य पंजाब और पुष्-, पुष्कलावती पर था। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, शंख लिपि के लेख निम्नलिखित स्थल के स्तूप अवशेष से प्राप्त हुए हैं। तो शंख लिपि के लेख जो है किस स्थल स्तूप के अवशेष से प्राप्त हुए हैं? तो ये प्राप्त हुए हैं भरहुत से। आंसर हो जाएगा ए, भरहुत। तो भरहुत स्तूप है ये मध्य प्रदेश के सतना नामक या सतना जिले में पड़ता है मध्य प्रदेश के। और इस स्तूप को जो सबसे पहले जो है खोज किए थे जिनका नाम था अलेक्जेंडर कनिंघम 1873 में। और ये स्तूप जो है शुंगकालीन की है। क्वेश्चन नंबर 18 है, सोने के सिक्के भारत में सर्वप्रथम किसने प्रारंभ किए? तो सोने के सिक्के भारत में सर्वप्रथम किसने प्राप्त किए या प्रारंभ किए? तो वो थे इंडो ग्रीक। यहाँ पर वंश पूछा है तो इंडो ग्रीक सबसे पहले भारत में जो है सोने के सिक्के को प्रारंभ किए। इंडो ग्रीक या इसी का नाम था हिंद यवन के नाम से भी जाना जाता थे, हिंद यवन। ये इंडो ग्रीक इंग्लिश शब्द है और ये हिंद, हिंद यवन जो है हिंदी शब्द है। क्वेश्चन नंबर 19 है, किस शासक के शासनकाल में सेंट थॉमस नामक ईसाई भारत में ईसाई धर्म के प्रचार के लिए आया था? तो किस शासक काल में? तो वो शासक का नाम है गोंडो फर्नडीज, सॉरी गोंडो फर्नीज, गोंडो फर्नीज। तो गोंडो फर्नीज के शासनकाल में जो है सेंट थॉमस नामक ईसाई भारत में ईसाई धर्म प्रचार करने के लिए आए थे, लेकिन इसको जो है तमिलनाडु में मार डाला गया और ईसाई धर्म जो है भारत में सबसे पहले सदी में आई थी। क्वेश्चन नंबर 20 है, प्राचीनतम जल नहर का प्रमाण मिलता है। तो प्राचीनतम जल नहर का प्रमाण कहाँ पर मिलता है? तो ये मिलता है हाथी गुम्फा अभिलेख में। क्वेश्चन नंबर 21 है, चीन के शासक को पराजित करने वाला प्रथम भारतीय शासक था। तो चीन के शासक को पराजित करने वाला प्रथम भारतीय शासक कौन था? तो वो था कनिष्क। आंसर हो जाएगा डी, कनिष्क। तो चीन के शासक का नाम था पान चाओ। क्या नाम था? पान चाओ। इसका नाम था चीन के शासक का पान चाओ, जिसमें जो है कनिष्क की पराजय हुई थी, परंतु बाद में वह विजयी हुआ था पान चाओ से। क्वेश्चन नंबर 22 है, रस चिकित्सा का आविष्कार किसने किया था? तो रस चिकित्सा का आविष्कार किसने किया था? तो इसका आविष्कार किया था नागार्जुन ने। आंसर हो जाएगा बी, नागार्जुन ने। यानी रस चिकित्सा का आविष्कार नागार्जुन ने किया। इसके अलावा इन्होंने जो है माध्यमिक यानी शून्यवाद का भी प्रतिपादन किया था नागार्जुन ने। और इनकी जो प्रसिद्ध ग्रंथ है या रचना है मध्यमाधिकार का है।
क्वेश्चन नंबर तेईस है, कुषाण शासक अधोलिखित यूची जाति की किस शाखा से संबंधित है? तो कुषाण शासक जो अधोलिखित में से यूची जाति की किस शाखा से संबंधित है? तो ये शाखा है जिसका नाम है कोई सुवांग। आंसर हो जाएगा सी, कोई सुवांग। ये शाखा थी यूची जाति सबसे शक्तिशाली थी। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, कनिष्क ने अपनी राजधानी स्थापित की। तो कनिष्क ने अपनी राजधानी कहाँ पर स्थापित की थी? तो ये राजधानी स्थापित की थी पुरुषपुर में। पुरुषपुर आधुनिक में इसको पेशावर के नाम से जाना जाता है, पुरुषपुर या पेशावर। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित कुषाण शासकों में से किसने भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन किया था? तो भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन किया था, शासक का नाम पूछ रहा है इसमें, तो वो शासक था बिम कड फिशेस। आंसर हो जाएगा ए, बिम कड फिशेस। यानी हिंद यवन शासक था ये, और कुषाण शासकों में सबसे पहले भारत में स्वर्ण सिक्के जारी किया था बिम कट फिशेस ने। तो आंसर हो जाएगा इसका ए, बिम कट फिशेस। ये, ये हिंद यवन शासक था या इंडो ग्रीक। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।